I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you.
आज की इस video में हम सीखेंगे कि adenium को या desert rose को घर पे आप आसानी से कैसे उगा सकते हैं।
I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real.
इसके लिए हम 50% वर्मी कंपोस्ट लेंगे। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप डीकम्पोज काउ डंग को पाउडर फॉर्म में करके वो भी यूज़ कर सकते हैं। और 50% हमें फाइन सैंड लेनी है, जो कि गंगा की सैंड होती है, गंगा रिवर की सैंड जो होती है, ये हमारी कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है और कोई भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल की दुकान पे इजीली मिल जाएगी आपको। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये adenium के सीड्स हैं, तो ये एग्जॉटिक सीड्स हैं। आप भी ये सीड्स मंगवा सकते हैं। मैंने seedsandpots.com से ये सीड्स मंगवाए थे, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप भी वहाँ से बाय कर सकते हैं। सीड उगाने के लिए आप कोई भी एक ट्रे या पॉट ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने ये 3 इंच गहरी एक ट्रे ली हुई है जिसमें ड्रेनेज होल मैंने बना लिए है नीचे। आप ये देख लें कि ड्रेनेज होल उसमें होने चाहिए। ड्रेनेज होल को हम छोटे ग्रेवल या पत्थरों से ढक देंगे। इससे क्या होगा कि हमारी पॉटिंग मिक्स पानी के साथ इन छेद से, ड्रेनेज होल से बाहर नहीं जाएगी। अब हम अपनी ट्रे को अच्छे से पॉटिंग मिक्स से फिल कर लेंगे। पॉटिंग मिक्स के सरफेस में और ट्रे के सरफेस में करीब करीब 1 इंच का गैप रहना चाहिए, जिससे कि हम अच्छे से वाटरिंग दे सकें। आपको पूरी ट्रे फिल नहीं करनी है। अब हम अच्छे से अपनी पॉटिंग मिक्स को गीला कर लेंगे। अच्छे से पानी देने के बाद हम सॉइल को अच्छे से प्लेन कर लेंगे। आप कोई भी छोटा पॉट भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, मैं छोटा पॉट यूज़ कर रहा हूँ, इससे मैं अपनी सॉइल को प्लेन कर लूँगा। ये वाइट ज़ॉम्बी एक adenium की वैरायटी है, तो ये उसके सीड हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें ही लगाएंगे। सीड्स को हम सॉइल सरफेस पे आराम से रख देंगे। 2 सीड के बीच में आप करीब करीब 1 से 1.5 इंच का गैप रखिए, उससे ज़्यादा गैप रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इतने गैप में हमारे सीड जो हैं वो अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। हर वैरायटी के सीड लगाने के बाद हम उन्हें टैग कर देंगे, जिससे कि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई कन्फ्यूजन ना हो। इसी तरह हम अपने सारे सीड्स को अच्छे से लगा लेंगे।
हर वैरायटी के सीड लगाने के बाद हम उन्हें टैग करते जाएंगे, जिससे कि कोई भी हमें दिक्कत ना हो बाद में। सारे बीज लगाने के बाद हम उनमें एक पार्टीशन के लिए एक छोटी सी प्लास्टिक की स्ट्रिप लगा देंगे, जिससे कि हमारे सीड अलग अलग रहें। ये वही पॉटिंग मिक्स है जो हमने शुरू में बनाई थी। इसमें आधी हमारी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट और आधी हमारी सैंड है। इसी मिक्स की मदद से हम अपने सीड को अच्छे से ढक देंगे। हमें adenium के सीड्स को सिर्फ आधे इंच पॉटिंग मिक्स से ढकना है, उससे ज़्यादा आप ढकेंगे तो जर्मिनेशन रेट आपको कम मिलेगा, इसलिए हमें हल्की सी लेयर से ही ढकना है उन्हें। हल्के हाथों से हम सॉइल को अच्छे से प्रेस कर देंगे, जिससे कि हमारे सीड अपनी जगह से ना हिले जब हम उन्हें पानी देंगे। अब हल्के से शावर से हम अपने सीड्स को पानी दे देंगे। हल्के से शावर से ये होगा कि हमारे सीड अपनी जगह से नहीं हिलेंगे और उन्हें अच्छे से पानी भी मिल जाएगा। तो ये देखिए, हमने जो बोतल के जो कैप में जो छेद करके हमने जो पानी दिया है, उससे एक भी हमारा सीड अपनी जगह से नहीं हिला है। तो आप भी ऐसे ही अपने सीड्स को पानी दे सकते हैं। पानी देने के बाद हम ट्रे को एक क्लियर प्लास्टिक बैग से ढक देंगे। इससे क्या होगा कि एक ग्रीन हाउस इफेक्ट बनेगा और हमारा जो मॉइस्चर है वो अंदर ही रहेगा। हमें रोज़ रोज़ पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। शुरू के 15 दिन हमें एक ऐसी जगह रखना है ट्रे को जहाँ पे हल्की हल्की धूप आए। डायरेक्ट सन में हम शुरू में इस ट्रे को नहीं रखेंगे। आप रोज़ सॉइल में मॉइस्चर लेवल चेक कर सकते हैं। अगर आपको सूखी लगे अपनी सॉइल तो आप थोड़ा सा पानी उसमें दे सकते हैं। आज 5वां दिन है और ये देखिए मुझे प्लास्टिक के अंदर से कुछ जर्मिनेट हुए हमारे सीड दिख रहे हैं। तो देखते हैं कि कैसा हमें रिज़ल्ट मिला है। तो ये देखिए हमारे काफ़ी सारे सीड जर्मिनेट हो गए हैं और काफ़ी सारे सीड अभी जर्मिनेट होना बाकी हैं। तो कुछ दिन का वेट हम और करेंगे जब तक हमारे सीड सारे जर्मिनेट ना हो जाएं। अब हम अच्छे से अपनी पॉटिंग मिक्स को गीला कर लेंगे। कुछ एक महीने बाद हमारी जो सीडलिंग है वो ऐसी दिखाई देंगी। 2.5 महीने के बाद हमारी जो adenium की सीडलिंग है देखिए काफ़ी अच्छी साइज़ की हो गई है। तो काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। अब इन्हें हम अलग अलग इंडिविजुअल छोटे छोटे पॉटों में इन्हें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो होप करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और हमारे चैनल को Gardening Help को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.